हेलो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है justice, जो कि एक प्ले है जिसको लिखा है john galsworthy ने। दोस्तों ये प्ले पब्लिश हुआ था 1910 में और इस प्ले को अडॉप्ट किया गया था हिंदी में प्रेमचंद के द्वारा और इसका नाम किया गया था न्याय नाम से, इसको ये अडॉप्ट किया गया था हिंदी में। दोस्तों 1917 में इस प्ले को दोबारा अडॉप्ट किया गया एज अ साइलेंट फिल्म और इस फिल्म का नाम justice ही था और इसको डायरेक्ट किया था मॉरिस एल्वी ने। दोस्तों इस प्ले का बेसिक मॉरल मैं आपको बता देता हूँ। इस प्ले का मॉरल है, ये प्ले कानून के सिस्टम को क्रिटिसाइज करता है और कहता है कि सज़ा हमेशा गरीबों को होती है और अमीर आराम से छूट जाते हैं। इस प्ले में दोस्तों क्राइम और पनिशमेंट के इश्यूज को उठाया गया है, जो कि एक हमारी सामाजिक सामाजिक विफलता को भी दिखाता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आगे कैरेक्टर्स की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस प्ले का। दोस्तों पहला कैरेक्टर है इसमें विलियम फॉल्डर। विलियम फॉल्डर एक जूनियर क्लर्क क्लर्क होता है जिसको जेल हो जाती है चेक, बैंक के चेक को 9 से 90 पाउंड में, में बदलने की। इसको तीन साल की सजा होती है। दूसरा कैरेक्टर है रूथ हनीवेल। रूथ हनीवेल की वजह से ही दोस्तों फॉल्डर चेक में गड़बड़ी करता है ताकि बाद में उसके साथ भाग सके। दोस्तों रूथ का हस्बैंड पियक्कड़ होता है और उसे मारता भी है। तीसरा कैरेक्टर है दोस्तों हमारा रॉबर्ट कोक्सन। ये एक सीनियर क्लर्क होता है दोस्तों प्ले में। ये दोस्तों फॉल्डर को सपोर्ट करता है उसके जेल जाने से पहले भी और बाद में भी। चौथा कैरेक्टर है दोस्तों James Howe and Walter Howe. ये दोनों दोस्तों लॉ फर्म के मालिक हैं जहां पर फॉल्डर काम करता है। इनकी वजह से ही फॉल्डर अरेस्ट होता है। पांचवा कैरेक्टर है दोस्तों हेक्टर फ्रोम। ये दोस्तों फॉल्डर का वकील होता है प्ले में। और छठा कैरेक्टर है विस्टर, जो कि एक डिटेक्टिव है। इसका ज्यादा काम नहीं है प्ले में, लेकिन ये लास्ट में आता है, इसके लास्ट में बात करेंगे। तो दोस्तों अब मैं नरेशन स्टार्ट करता हूँ इस summary का। तो चलिए आपको बेटर समझ में आएगा और ये play. Let's start the summary. दोस्तों play James Howe and sons के ऑफिस से शुरू होता है। सीनियर क्लर्क रॉबर्ट कोक्सन को पता चलता है कि उन्होंने 9 पाउंड के लिए जो चेक इशू किया था वो नौ का नहीं नब्बे का इशू हो गया है, यानी दस गुना ज्यादा। अब दोस्तों इसका जिम्मेदार junior office clerk William Falder को माना जाता है, जो कि एक पहले से ही मैरिड लड़की के प्यार में है, यानी रूथ हनीवेल नाम था उसका। पर उसका पति एक बहुत बड़ा पियक्कड़ होता है दोस्तों। अब दोस्तों अपने मालिक का प्रेशर पड़ने पे वो अपना जुर्म कबूल कर लेता है कि मैंने ही चेक में गड़बड़ी की है, क्योंकि वो रूथ के साथ भागना चाहता था ताकि उसके हस्बैंड से उसे बचा सके और अपने खर्चे पे भी उसको चलाने थे, इसलिए वो उसको चेक को बदल देता है। अब दोस्तों फॉल्डर के फादर को जब ये पता चलता है तो वो फॉल्डर को पुलिस के हवाले कर देते हैं, क्योंकि वो एक कानून को मानने वाले आदमी आदमी होते हैं, यानी कानून के वो रिस्पेक्ट बहुत करते हैं। अब दोस्तों दूसरा एक्ट शुरू होता है कोर्ट रूम में। अब यहाँ पे तेईस साल का फोल्डर कोर्ट के सामने खड़ा होता है। अब ये सब देखकर दोस्तों रूथ को बहुत बुरा लगता है ये जानकर कि ये सब फोल्डर ने उसी के लिए किया था। अब फोल्डर के वकील हेक्टर फ्रोम हैं जो उसका बचाव करते हैं कोर्ट के सामने। अब वो उसके वकील होते हैं हेक्टर फ्रोम, जिनकी स्पीच बहुत ही ज़बरदस्त ज़बरदस्त होती है दोस्तों सामाजिक धारणा को लेकर। अब उसका वकील ये नहीं कहता कि उसने चेक में गड़बड़ी नहीं की, वो कहता है कि वो उससे ये सब गलती से हो गया, अचानक से हो गया। अब वो कोर्ट में फोल्डर को कहता है, देखो, देखा तुमने इस मजबूर औरत को बचाने के चक्कर में जेल भी हो सकती है, वो औरत जिसका पति उसकी कभी भी हत्या कर सकता है। दोस्तों फोल्डर का वकील कोर्ट से रिक्वेस्ट करता है कि एक कमजोर इंसान को मुजरिम मत बनाओ, उसको जेल मत भेजो, अगर आपको जेल भेजना ही है तो रूथ हनीवेल का जो पियक्कड़ पति है उसको भेजो। मगर फिर भी दोस्तों फोल्डर को जेल हो ही जाती है। अब ये सिस्टम ही ऐसा होता है कि कमजोरों को दबाता है, अमीरों को बचाता है। अब जेल के अधिकारी मानते हैं कि फोल्डर की मानसिक और शारीरिक हालत ठीक नहीं होती जेल में, लेकिन अब इस पर कुछ नहीं हो सकता। बहुत सारे कैदियों की हालत फोल्डर जैसी ही है और ना ही उनके पास ज़्यादा कमरे होते हैं जिसमें वो उसको शिफ्ट कर सके। अब दोस्तों तीसरा एक्ट शुरू होता है, फोल्डर जेल में है। अब आगे दोस्तों फोल्डर जेल से रिहा हो जाता है मगर पैरोल पे है। पैरोल का मतलब होता है उसमें एक एग्रीमेंट होता है जहां पे उसे बार-बार पुलिस स्टेशन में जो है साइन करने जाना होता है, मगर वो भी पूरी तरह टूट जाता है, यानी फोल्डर पूरी तरह टूट जाता है जेल के आने के बाद। अब आप सोच रहे होंगे कि वो जेल से कैसे छूटा। वो छूटता है दोस्तों रूथ की अपील से। Ruth James Howe and sons से रिक्वेस्ट करती है, मगर जेम्स हाउ एंड सन्स एक शर्त रखते हैं कि फोल्डर को तुम्हें छोड़ना होगा तभी हम फोल्डर को दोबारा रखेंगे। अब इस बात पर फोल्डर राजी नहीं होता दोस्तों, मगर वो छूट मगर वो छूट जाता है पहले ही, लेकिन ये जेल से आने के बाद वो राजी नहीं होता इस बात पे कि मैं रूथ को छोड़ूंगा। दोस्तों अब आगे फोल्डर जेम्स हाउ के ऑफिस में है। रूथ और फोल्डर एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं। अब तभी एक डिटेक्टिव सर्जेंट वहां आ जाता है और फोल्डर को फिर अरेस्ट कर लेता है, ये कहकर कि तुमने पुलिस को नहीं बताया अपने बाहर आने का, और वो तुम्हारे पेरोल अग्रीमेंट में भी लिखा है। दोस्तों ये ये डिटेक्टिव सर्जेंट वही होता है विस्टर, जो जो मैंने आपको कैरेक्टर्स में पहले बताया था। विस्टर नाम का ये डिटेक्टिव सर्जेंट होता है जो फिर फिर दोबारा फोल्डर को अरेस्ट कर लेता है। अब दोस्तों अपने बुरी किस्मत को सोच के फोल्डर अपनी गर्दन तोड़ देता है लास्ट में और अपनी जान ले लेता है ऑफिस की खिड़की से कूद कर। तो दोस्तों यहाँ पे ये खत्म हो जाता है प्ले, यहाँ पे फोल्डर की डेथ हो जाती है।